जोदपूर में बवाल के बाद भारी संख्या में पुलिस बलकी तैनाती कर दी गई है साथी अफवाये फैलने से रोकने के लिए इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई है प्रशासन ने दोनों पक्षों से शांती की अपील की जोदपुर में जोहरी बाजार में जुम्मे की नमास के लिए लाउड स्पीकर लगाने पर राजस्तान बीजेपी अध्यक्ष सतीश पूनिया ने सवाल उठाए जैपूर के ईद्गा मैदान में पढ़ी गई नमाज लोगों ने एक दूसरे को दी मुबारक बाद जैपूर में धार में केक्ता की मिसाल हिंदु मुस्लिम एक्ता मंच के कारकरता नमाज के दौरान नमाजियों पर फूनों की वर्शा करने पहुंचे दिल्ली के जहांगीत पूरी के कुशन सिनेमा चौक पर रहतियातन भारी पुलिस बलतेनाद किया गया चारों तरफ बेरिकेट लगाए गए द्रोन के जरीए मस्जित और उसके आसपास इलाके पर नज़र रखी जानी दिल्ली में लोगों ने सामा मस्जित पर नमाज पढ़ी नमाज पढ़ने के बाद एक दूसरे को गले लगा कर दी मुबारक बाद दिल्ली के सीलंपूर में लोगों ने सड़क के किनारे पढ़ी ईद की नमाज सड़क के किनारे बैरिकेट लगाया गया था दिल्ली में संसर्थ भवन के पास इस्थित मस्जित में भी पढ़ी गई नमाज शेहनवाज हुसेन, गुलाम नभी आसाद और पूर्व उपराश्ट पती हामिद अंसारी ने नमाज अदा दे मुंबई में भी लोगों ने ईद की नमाज अदा की, कुर्ला पूर्व रेल्वे स्टेशन रोड पर लोगों ने पढ़ी नमाज दो साल बाद ये मौका आया है जब सब लोगों ने यहां आकर एक साथ नमाज पढ़ी है मुपाल के ईदगा मैदान पर आज हजारों लोगों ने ईद की नमाज पढ़ी, ईदगा के पास राख्ष्टों पर खूब रही भीर, इसके आसपास की सटीयू सटकों पर भी लोगों ने दरी बिचा कर नमाज पढ़ी कोलकाता में लोगों ने पढ़ी नमाज रेड रोड पर, लोगों ने नमाज पढ़ने के बाद एक दूसरे के गले मिलकर दिन बारक बाद, पश्चिम बंगाल की सियम ममता बैन जी ने ईद की बढ़ाई गया के वए कहा, हमें डरना नहीं, अमन की बात करना है अज दिन दिन के लिए एशा कामना भी होना है, कि जो भी आए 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 आने भी हो पिये मोदी ने ट्वीट करीट की शुब कामना है दी, लिखा इदूल फितर की हार्दिक शुब कामना है ये, शुब अबसर समाज में एक ता, भाई चारा बढ़ाए, सभी के अक्षे, स्वास्त और सम्रिधी की कामना आज अक्षे तृत्या भी है, इस मौके पर मतुरा के बाके बिहारी मंदिर में दर्शनू के लिए पहुँच रहे हैं शुब धालू, आज बाके बिहारी पर चंदन का लेट किया जाएगा, साथ ही सत्तू का भोग लगाया जाएगा आज अक्षे तृत्या के साथ परुसुराम जैन्ती भी मनाई जा रही है, परुसुराम को भगवान विश्नू का छटवा अवतार माना जाता है उत्तरकाशी स्थित गंगोत्री और यमनोत्री मंदिर के आज अक्षे तृत्या के दिन कापाट खुलने के साथ ही इस वर्ष की चार धाम यात्रा शुरू हो गई है लाउड स्पीकर को लेकर राजठाकरे के अल्टी मेटम का आज आखरी दिन आगे की रणनीती तै करने के लिए राजठाकरे करेंगे कारकरताओं के साथ बैठाक राजठाकरे के घर के बाहर सुरक्षा बढ़ा ही गे राजठाकरे की पार्टी MNS ने वी एचपी और बजरंग दल के साथ आज अक्षित रित्या पर होने वाली महा आर्ती का फैसला वापिस लिया कहा इद भी है किसी भी त्योहार में बाधा डालना नहीं चाहते महारास की सांसर नवनीत राणा उनके विधायक पती की जमानत पर कल आएगा फैसला मुंबई के सेशन को फैसला सुरक्षित रखाये धार्मिक भावनाय भलकाने के आरूप में भी भैकला जेल में बंद हैं राजद्रों की धारा भी लगाईगी मुंबई के एक हार में नमनीत राणा के घर बी एमसी ने अवैद निर्मान का नोटिस चिपकाया कल जाच करने जाएगी बी एमसी कीटी यूपी के सियम योगी आदेतरनात का आज सितीन दिन का उत्राखन दौरा आपने प्रत्तक गाउं में गुरू मेहंत अवैद नात की प्रतिमा का नावरन करेंगे जनसभा को भी करेंगे संबोधे केंद्रिय ग्री मंत्री अमिच शा का करनाटक दौरा आज बैंगलूरू में कई परियोजनाओं का उत्गाटन और श्रिला न्यास करेंगे दिली में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड़ा के घर करनाटक को लेकर हुई बैठक गिरी मंत्री अमिच शा, नेतिन गटकरी, राईनात सिंग और बीयल संतोश हुए शामेई पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव में हुई हिंसा में अब तक 58 FIR दर्ज, अलग-अलग आप राधिक मामलों के तहट 224 लोग गिरफ़ता हुए असम कोर्ट से गुजरात के दर्दली विधायक जिगनेश मेवानी को बड़ी राहत, कोर्ट ने FIR को फर्जी वताया, रहाई के बाद मेवानी का बड़ा बयान बोले, फ्लावर नहीं, फायर हुए, एक जून से गुजरात में करेंगे प्रदर्शन खत्रे में जारखन के सीम हेमन सोरेन की विधान सभा सदस्यता, मुख्यमंत्री रहते हुए, खनन पट्टा और ओद्योगिक जमीन अपने नाम करने के आरोप पर चुनाव आयोग ने नोटिस भीजा, पूचा कारेवाई क्यों ना हूँ? चुनाव आयोग की नोटिस को लेकर बीजेपी ने हमन सोरेन पर साधा निशाना कहा, मुख्यमंत्री की विधाय की खत्रे में, आने वाले दिनों में जारखन में होगी राजिनतिक उठल पूथ हूँ? गुजरात कॉंग्रेस के कारेकारी अध्यक्ष हार्दिक पटेल ने अपने ट्विटर बायो से कॉंग्रेस का नाम हटाया, पार्टी से नाराज हैं हार्दिक पटेल पंजाब कॉंग्रेस के प्रभारी हरीश चौधरी और राजा ने सोनिया गांधी को चिट्थी लिखकर सिद्धू पर कारवाई की मांग की कहा पार्टी विरोधी गत्विदियां और बयान बासी पर कारवाई हो दिली के डिप्टी सीम मनीश सिसोधिया का बीजेपी पर भ्रष्टा चार का आरोप कहा नगर निगम के स्कूलों के डिजिटलाइजेशन के नाम पर हो रहा है घोटाला यूरॉप दौरे के दूसरे दिन पीम मोदी आज जर्मनी से डेन्मार्ग जाएंगे डेन्मार्ग के पीम के साथ विपक्षी बाच्ची दो यूरॉप दौरे पर पहले दिन बर्लिन में पीम मोदी और जर्मन चांसलर ओलाफ स्कोल्स के बीच राउंड टेबल बैठक हुई बैठक से पहले मोदी को गार्ड अफ ओनर भी दिया गया भारत ओ जर्मनी के बीच रेनेवल एनरजी ग्रीन सस्टेनेवल डेवलेप्मेंट समेथ नौ समझोतों पर स्ताक चरूए आपसी सायोग व्यापार बढ़ाने पर भी सेहमती बढ़े राउंटेबल बैठक के बाद पियम मोदी ने कहा भारत और जर्मनी महतवपून साज़दार है कोरोना काल के बाद भारत दुनिया की तेजी से बढ़ती अर्थ विवस्ता में साज़दारी दे रहा है रूस युकरिन युद्ध पर पियम मोदी का बयान कहा जंग में किसी की जीत नहीं होगी सभी का नुकसान होगा जंग से तेल के दाम बढ़े खाद्य सामान खादी की कमी होई भारत शांती का पक्षधर है तुरंत युद्ध वराम होना चाहिए इस युद्ध में कोई विज़ई पार्टी नहीं होगी सभी को नुकसान होगा इसलिए हम शांती के पक्षध में है जर्मनी के चांसलर ओलाफ स्कोल्स ने भी कहा रूस के राश्च्टपती पुतिन जल्द युद्ध खत्म करें सीमाएं बढ़ा कर युद्ध नहीं जीत सकते जर्मन चांसलर ओलाफ स्कोल्स ने पियम मोदी को G7 समिट में शामिल होना का नियोता दिया जून में होनी है G7 शिखरवार पियम मोदी ने बरलिन में भारतिय समदाय को संबोधित किया बोले आज भारत को पता है कब जाना है और कहां तक जाना है भारत अपना मन बना चुका है जब किसी देश का मन बन जाता है तो वो देश नए रास्तों पर भी चलता है और मन चाही मनजिलों को प्राप्त करके भी दिखाता है मरलिन में भारतिय समदाय ने प्रधान मंत्री मोधी के सामने लगाए 2024 मोधी वंस मोर के नारे मोधी है तो मुमकिन है के भी नारे लगे पियम मोधी के विदेश दौरे पर कॉंगरस का तंस कहा देश में संकट छाया है मगर साहिब को विदेश भाया है तरमी में विजली संकट को लेकर एक्षन में सरकार गिरी मन्तिय में शाकी उड़ जाक, कोयला मंत्राले के इदिकारीं के साथ बैठाक, रेल मंत्री भी बैठाक में शामिल हुए बिजली की मांग में कमेच से सरकार को थोड़ी राहत, कोईले की आपूर्ती भी बढ़ी, ताजां आकडों के मताबिक एक मई को बिजली की मांग करीब 10,000 मेगावाट कम रही दिली में बवाना के जेजे कॉलनी में लोगों को नहीं मिल रहा है पीने का पानी, सरकार पर आरोप फ्री पानी का सिर्थ बादा ही रहा, पानी खरीद कर परिवार को पिला रहे है भैंकर गर्मी में दिल्ली में गहराया पीने के पानी का संकट चिल्ला गाओं में घंटो लाइन में लगने के बाद मिल पा रहा है पानी राजस्तान के जैसलमेर में इंद्रा गांधी नहर बंध होने से गहराया पीने के पानी का संकट 21 मार्ट से बंध है नहर इसके साथ ही बिजली कटोती ने भी बढ़ाई मुश्किले मध्यप्रदेश की राजधानी भूपाल के बान गंगा में पानी की किलत से लोग परिशान स्थान्य लोगों के साथ कॉंग्रिस ने किया मटका फोर्ड प्रदर्शन मुदाबाद, मुदाबाद, मुदाबाद मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली में मई के पहले हफते में तापमान 40 डिग्री तक रहने के आसार हीट बेव से मिलेगी राहत लेकिन आज से 6 मई तक आंधी से हो सकती है परिशान राजस्तान के कई जिलों में गर्मी से राहत की उमीद, मौसम विभाग के मुताबिक तापमान में आज से 3 से 4 डिग्री तक की गिरावट के आसार, अगले 4-5 दिन तक मिलेगी राहत, धूल भरी हवाएं चलने की आशंका चिंदोली में हिस्ट्री शीटर कनहिया की बेटी की पोस्टम रिपोर्ट में खुलासा, सुत्रों की मताबिक पोस्टम में शरीर पर चोट की निशान नहीं पाए गए है, फासी लगाने की भी पुष्टी नहीं हुई है चंदोली में गैंगस्टर की बेटी की संदिग मौत पर घिरी यूपी पुलिस, समाजवादी पार्टी ने सरकार पर बोला हमला, अखलेश यादब ने कहा, जान बूच कर पुलिस ने च्छापा मारा, यूपी सरकार ने कारवाई की बात कही यूपी के भदोही में पुलीस की बड़ी कारवाई एक कार से सतर किलो गांजा किया बरामद, मौके से गैंग के सरगना पंकच दूबे समे तीन लोग गरफतार यूपी के गोरकपुर में गौत तक्सकरों पर लगातार हो रही है कारवाई 25,000 रुपए का इनामी बदमाश तौफीक एमद की पुलिस ने मुटभेड के बाद उसे गरफतार किया तक्सकर के पैर में लगी गोली यूपी के बुलंच शहर में गंगा नदी में पाँच श्रधालू डूबे एक को बचाया गया चार के तलाश जारी श्रधालू गंगा में स्नान कर रहे थे राइस्थान के जहलार पाटन में टोल प्लाशा पर बेकाबुकार ने मारी टक कर वेरिकेट्स तोड़ कर कर्मचारियों को उड़ाया कर्मचारियों की हलत गंभीर कारचालक मौकी से फरार सीची टीवी में कैद हुई गटना दिली के भलस्वा लैंडफिल साइट में अब भी पूरी तरह नहीं बुझी है आग दमकल विभाग के कर्मी आग बुझाने में जुटे हैं उडिशा के मलकान गिरी में बीमार बुज़ूर की जबानों ने बचाई जान चार पाई पर करीब दो किलो मीटर तक उठा कर अस्पताल तक पहुँचाया MPK अलिराजपुर में एक दुलहे ने तीन दुलहनों के साथ शादी की वाइरल हुआ विडियो समरत मौर नाम के आदमी ने आदिवासी रीती रिवाज से की शादी COVID वैक्सीन को लेकर सुप्रीम कोट ने कहा COVID वैक्सीन लगवाने के लिए किसी को बाध्य नहीं किया जा सकता ठीका ना लगवाने वालों पर लगी पावंदियां हटाने पर विचार करें सरकार